prayagraj में माफिया atique ahmed के दफ्तर में सोमवार को जगह जगह खून फैला मिला। सीढ़ियों, कमरे और किचन में खून के ताजे धब्बे मिले हैं। फर्स्ट फ्लोर पर एक महिला की साड़ी और कुछ अंडरगारमेंट्स मिले हैं। एक चाकू भी मिला है। ऐसे में पुलिस ने तुरंत फॉरेंसिक साइंस लैब को जांच के लिए मौके पर बुलाया है। मीडिया कर्मियों से ऑफिस खाली करा लिया गया है और अब टीम जांच कर रही है।
मैंने स्वयं ऊपर से नीचे भ्रमण किया है। नीचे सीढ़ी के पास ऊपरी जो सीढ़ी है वहाँ पर लाल रंग के धब्बे खूननुमा दिख रहे हैं और अंदर एक कक्ष है जो किचन है, किचन के बगल में भी खून के धब्बे दिख रहे हैं। तो इसी को देखते हुए हमने अपनी सीनियर अधिकारीगण को भी अवगत कराया है और एफएसएल की टीम हमारी बस पहुंचने वाली है। हम लोग उसकी जांच कर लेते हैं और ये देख लेते हैं कि वह खून कैसा है, किसका है, कौन लोग हो सकते हैं।
दरअसल ये दफ्तर अतीक के गढ़ चकिया इलाके में है। 2020 में इस पर prayagraj प्राधिकरण अथॉरिटी ने बुलडोजर चलाया था, तब से ये खाली पड़ा है। उमेश पाल हत्याकांड के बाद 21 मार्च यानी 34 दिन पहले इस दफ्तर में पुलिस को 74 लाख रुपए कैश और 10 पिस्टल मिली थी।
ऊपरी जो सीढ़ी है वहाँ पर
बता दें कि ये वही दफ्तर है जिसमें अतीक ने 2006 में उमेश पाल को किडनैप करके 3 दिनों तक रखा था, बिजली के शौक दिए थे और अपने पक्ष में उमेश से बयान भी लिखवाए थे। इसके साथ ही दफ्तर अतीक के आर्थिक साम्राज्य का अहम हिस्सा रहा है। 21 मार्च को जब पुलिस ने इस दफ्तर पर छापा मारा था, तब किचन में ताज़ी रोटियां बनी मिली थी।
लाल रंग के धब्बे।